आज हम बनाएंगे बिस्किट की एकदम नई रेसिपी जो आपने पहले कभी नहीं ट्राई की होगी। ये बिस्किट आटे और सूजी से बनते हैं और ख़ास बात ये है कि इसे हमें बेक नहीं करना होगा। बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करें।
अगर आपको मेरी recipes अच्छी लगती हैं तो channel को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।
बिस्किट बनाने के लिए हम ले लेते हैं यहाँ पे ऑयल। एक चौथाई कप मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल ले लिया है, यानी बिना किसी फ्लेवर का ऑयल इस्तेमाल करना है। इसमें हम चीनी डाल देते हैं थ्री फोर्थ कप जितनी। चीनी को पीस कर इस्तेमाल करें और एक चौथाई कप ही दूध डाल देते हैं। दूध की ज़रूरत हमें बाद में पड़ेगी तो हम ले लेंगे। अब इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। मैंने यहाँ पे ऑयल का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो मेल्टेड बटर या मेल्टेड घी भी ले सकते हैं। अच्छे से जब मिक्स हो जाएगा सब कुछ, ये देखिए ये तीनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हैं, बिल्कुल स्मूथ हो गया है ये। अब आपको इसमें सारी ड्राई चीज़ें डाल देनी है। तो इसमें हम ये आटा डाल देते हैं एक कप। आप चाहें तो आटे की जगह पे मैदा भी ले सकते हैं। साथ ही में इसमें सूजी डाल देते हैं एक कप। ये बारीक वाली सूजी है, अगर आपकी मोटी सूजी है तो आप उसे ग्राइंड कर सकते हैं। अब आपको इसमें डाल देना है यहाँ पे थोड़ा सा Dessicated coconut. तो एक तिहाई कप मैंने यहाँ पे ये कोकोनट डाल दिया है। इससे क्या होगा, जो बिस्किट का टेस्ट है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब आपको यहाँ पे Elaichi powder डाल देना है आधा छोटा चम्मच जितना, ताकि फ्लेवर आ जाए। और एक चुटकी जितना यहाँ पे नमक डाल देना है। और इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं, welcome bind कर देते हैं। आपको इनको बाइंड करना होगा, तो मिक्स करने के बाद इसे हम बाइंड करना शुरू करते हैं। पहले से ही हमने इसमें दूध और जो ऑयल था वो डाला हुआ था, तो पहले आप इसे ऐसे ही मिक्स करें। ज़रूरत पड़ने पर ही आप दूध ऐड करें इसमें। अभी यहाँ पे आपको ये ड्राई दिखेगा तो आप इसमें दूध डाल सकते हैं। दूध की मात्रा हमें कम ही रखनी होगी, तो यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच जितना दूध ले लिया है और इसे फिर से हम बाइंड करते हैं। इसका डो तैयार कर लेंगे। डो हमारा एकदम हार्ड रहना चाहिए, बिल्कुल गीला सा ना, ना हो, इस तरह का डो नहीं लगाना है। डो हमारा ड्राई ड्राई सा ही रहना चाहिए। अब ये बाइंड तो हो गया है अच्छे से, लेकिन इसमें ड्राइनेस है। इसी तरह का डो डो लगाना है आपको। तो बिल्कुल भी डो आपका लूज़ ढीला नहीं होना चाहिए, नहीं तो बिस्किट हमारे क्रंची नहीं बनेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया था, क्योंकि हमने इसमें सूजी का इस्तेमाल किया है। और पाँच मिनट बाद आप इसके बिस्किट बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने नींबू के साइज़ जितना मिक्स ले लिया है। उसके बाद हम इसे हाथों पे हल्का सा स्मूथ करते हैं और इस तरह से गोल करके इसको फ्लैट कर देते हैं। एकदम सिंपल सा शेप रख रही हूँ मैं, आप चाहें तो कोई डिज़ाइन भी बना सकते हैं या कुकी कटर से भी बना सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल सिंपल सा राउंड शेप का हमारा बिस्किट बन गया है, जो तैयार होने के बाद इसमें और भी ज़्यादा क्रैक्स आ जाते हैं तो दिखने में और भी अच्छा लगता है। आप देख सकते हैं डो किस तरह का है, बिल्कुल ड्राई सा है ये और टाइट भी है। इसी तरह का आपको डो लगाना है बिस्किट का।
तो ये दूसरा वाला भी मैंने ऐसे ही बना लिया है। बहुत ही इजी है इन्हें बनाना, आप देख सकते हैं टाइम भी नहीं लग रहा है इन्हें बनाने में। इसी तरह से आपको बना के तैयार कर लेने हैं और इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। जो जो बिस्किट आपके तैयार हो जाएं आप उन्हें इमीडिएटली फ्राई कर लें। अच्छा, मैंने आपको बताया नहीं कि हम इस बिस्किट को फ्राई करने वाले हैं, इसे हम बेक नहीं कर रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे तेल जो है गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल जब आपका गर्म होगा उसके बाद हम बिस्किट डाल देंगे और गैस को कर देते हैं low to medium. Low to medium flame पर ही इन्हें हमें फ्राई करना होगा ताकि अंदर तक ये अच्छे से फ्राई हों। बस थोड़ा सा टाइम लेंगे, लेकिन आपके बिस्किट जो है सुपर क्रंची बनेंगे अगर आप इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेते हैं तो। तो जैसे ही इन पे इस तरह का ब्राउन कलर आ गया है तो इसे हम निकाल देते हैं और मैं इसे स्ट्रेनर पे निकाल लेती हूँ। ये देखिए, इन पे कलर भी बहुत अच्छा आ गया है और ये क्रैक्स भी बहुत आ गए हैं। इसका मतलब हमारे बिस्किट एकदम क्रंची और क्रिस्पी बने हैं। तो बिस्किट हमारे ये चारों तैयार हो गए हैं। इसी तरह से बाकी के बिस्किट भी बना के हम तैयार कर लेते हैं। और यहाँ पे ये मैंने दूसरा बैच भी डाल दिया था और ये देखिए इन पे कितने अच्छे से क्रैक्स आए हैं। इसका मतलब ये जो बिस्किट है हमारे बहुत ही ज़्यादा क्रंची बनने वाले हैं। तो बिस्किट हमारे तैयार हो गए हैं, लेकिन आपको इनको ठंडा होने देना है और ठंडा होने के बाद ही आपको इनको खाना होगा। आप इसे एक महीने के लिए आराम से स्टोर कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। एयर टाइट कंटेनर में आप इसे स्टोर करें और आप इनको क्रंच देख सकते हैं। ये देखिए कितने क्रंची बने हैं ना। अगर आपको भी आज की ये रेसिपी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ।